Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले एक क्वेश्चन जिसमें बोला गया है what is meant by the idea of Satyagraha. तो इस क्वेश्चन का मतलब है कि Satyagraha का जो आइडिया है उससे आपका क्या मतलब है। तो चलिए समझते हैं इसको आंसर से। तो स्टूडेंट्स, ये जो Satyagraha का जो आइडिया है, जो आइडियोलॉजी है, जो सोच है, जो विचारधारा है, ये असल में जोर देती है सच की ताकत पे और सच को ढूंढने की जरूरत पे। यानी कि स्टूडेंट्स, ये Satyagraha ये बोलता है कि आपको सच की ताकत को समझना है और इस सच को आपको ढूंढने की जरूरत है। इसका मतलब ये है कि अगर आप जो स्ट्रगल कर रहे हैं, जो आप लड़ाई कर रहे हैं, जो आप संघर्ष कर रहे हैं, और अगर उसका कारण बिल्कुल सही है और अगर ये अन्याय के खिलाफ है, तो आपको ऑपरेसर से लड़ने के लिए किसी भी फिजिकल फोर्स की जरूरत बिल्कुल भी नहीं होगी। तो यहाँ पे स्टूडेंट जो ऑपरेसर है, ऑपरेसर का मतलब होता है अत्याचारी, जुल्मी, जो कि आपके ऊपर अत्याचार कर रहा है, जुल्म कर रहा है, आपको परेशान कर रहा है, आपको टॉर्चर कर रहा है। तो इन ऑपरेसर के खिलाफ अगर आपको फाइट करना है तो आपको कोई फिजिकल फोर्स यानी कि लड़ाई झगड़ा, मार धाड़, हाथापाई करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, बल्कि बिना रिवेंज लिए हुए, बिना बदला लिए हुए या फिर बिना अग्रेसिव हुए, अग्रेसिव यानी कि बिना आक्रामक या बिना गुस्सा हुए, एक सत्याग्रही जो है, सत्याग्रही मतलब जो कि सच को मानता है और सच के रास्ते को मानता है और सच के रास्ते पे चलता है, तो उसको बोला गया सत्याग्रही। तो ये जो सत्याग्रही है वो किसी भी लड़ाई को, किसी भी संघर्ष को, किसी भी बैटल को आसानी से जीत सकते हैं, वो भी नॉन वायलेंस से, बिना मारधाड़ के, यानी कि अहिंसा से वो किसी भी बैटल को, किसी भी लड़ाई को जीत सकता है। और ये उस ऑपरेसर की यानी कि उस अत्याचारी, उस जुल्मी के अंतर आत्मा से अपील करने के जरिए यानी कि प्रार्थना के जरिए किया जा सकता है, यानी कि उसको बार बार रिक्वेस्ट करनी होगी, उसको प्रार्थना करनी होगी, उसके सामने अपील करनी होगी, जिससे कि उसकी अंतरात्मा पिघल जाए। तो इस तरीके से ना केवल ऑपरेसर को यानी कि ना केवल उस अत्याचारी को बल्कि दूसरे लोगों को भी आपको उस सच को देखने के लिए लोगों को राजी करना होगा, उनको मनाना पड़ेगा, बजाय उसके कि आप जबरदस्ती उस सच को उनके ऊपर थोप दो, उनको जबरदस्ती उस सच को एक्सेप्ट करने के लिए मजबूर करो। यानी कि आपको उन्हें सच को एक्सेप्ट करने के लिए मजबूर नहीं करना है, बल्कि उन्हें उस सच को देखने के लिए राजी करना है, मनाना है। और इसके लिए आपको वायलेंस का यूज करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। बिना वायलेंस के, बिना मारधाड़ के, बिना हिंसा के भी ये पॉसिबल है। और इस तरीके से, इस स्ट्रगल से, इस संघर्ष के जरिए आखिरकार अंततः सच की, ट्रुथ की जीत हुई। तो ये विचारधारा थी Satyagraha की। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? आई होप स्टूडेंट्स आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, thank you.